आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपके Redmi MI phone में ऐप ड्रॉर ओपन करने पर ऑटोमेटिकली कीबोर्ड ओपन हो जाता है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो यहाँ पर इसे ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए और सेटिंग्स ओपन करके नीचे आइए। नीचे आकर आपको मिलेगा ऐप्स, ऐप्स पे क्लिक करिए। ऐप्स पे क्लिक करके ऊपर मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए और मैनेज ऐप्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आएगा ये सर्च बार, इस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद टाइप करिए सिस्टम और सिस्टम टाइप करने के बाद आएगा सिस्टम लॉन्चर, इस पर आप क्लिक करिए। सिस्टम लॉन्चर पे क्लिक करने के बाद नीचे फोर्स स्टॉप पर क्लिक करिए, ओके पे क्लिक करिए। अब उसके बाद यहाँ पर क्लियर डेटा पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करिए, ओके करिए। डेटा क्लियर करने के बाद बैक आ जाइए, फिर से बैक आइए। अब यहाँ पर अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करके नीचे आइए और नीचे आकर आपको मिलेगा होम स्क्रीन, होम स्क्रीन पे क्लिक करिए। अब उसके बाद फिर से होम स्क्रीन का ऑप्शन आएगा, इस पे क्लिक करिए और यहाँ पर हो सकता है आपका क्लासिक सेलेक्ट हो जाएगा, तो विद ऐप ड्रॉर इस पर क्लिक करके इसे सेलेक्ट करिए और अब चेक करिए, ऐप ड्रॉर ओपन करने पर कीबोर्ड ओपन नहीं होगा। तो इस तरीके से ये प्रॉब्लम ठीक करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें।